नमस्कार दोस्तों स्वागत करतों आप सभी को ठेकी राच यूटूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बंधन बैंक या फिर किसी भी बैंक का नोमिनी को आप कैसे चेंज कर सकती हो या फिर आपने नोमिनी नहीं दिया हुआ है अपने बैंक में तो नया नोमिनी को आप केस से एट कर सकते हो तो जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आन तक जरूर देखेगा और इदिया अपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि है तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस बैल आइकोन को जरूर दबा बैंक में आपको सब्मिट करना है तो दोस्तों यहां पर में आपको दो एप्लिकेशन लेटर लिखना बताऊंगा एक तो चेंज करने के लिए नोमिनी और दुसतरा नोमिनी नहीं दिया हुआ है तो नया नोमिनेट करने के लिए ठीक है तो आपको क्या करना है दोस्तों existing nominee को आप बदल रहे हो, तो आपको change of existing nominee against account number, आपका account number यहाँ पर बढ़ना है, और बिल्कुल same आपको यह copy करना है, ठीक है, यदि आप nominee change कर रहे हो, nominee आपने नहीं दिया हुआ है, और आप नया nominee भरना चाहती है, तो second वाला आपको select करना है, adding of nominee against account number आपका, तो यह वाला select कर आप जो भी कर रहे हो, उस अनुसार से जो है, आप यहाँ पर select कर लिजगा, ठीक है, उसके बाद में dear sir या फिर ma'am जो भी है, आप select कर लिजगा, उसके बाद में आपको I open the above account on 15th November 2018, आपने जिस date पर account खोला है, वो आपके passbook पर रहेगा, ठीक है, वो आप यहाँ पर mention कर दिजगा, I open the above account on 15th November 2018, आपका जो भी date है, वो आप यहाँ पर भर दिजगा, उसके बाद में an assign Maya, आप नोमिनी का नाम जो है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर भरना होगा, तो दोस्तों उसके बाद में my sister is the nominee, आपका जो भी sister है, brother है, जो भी है, यह Maya, वो आप यहाँ पर select कर दिजगा, however, now I would like to replace the existing nominee with somebody else, the details of my new nominee are as under, उसके बाद में नया नोमिनी का नाम आप जो देना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पर भरना होगा, ठीक है, यह आपका जो Maya में ने दिया है, यह पुराना नोमिनी है, ठीक है, अभी फिलाल मैं आपको बता रहा हूँ कि नोमिनी change केसे करना है, तो यह जो Maya है, यह मेरा sister है, उसके बाद में यह mention करना होगा आपको, और नीचे में आपको यहाँ पर नया नोमिनी का नाम, पिता जी का नाम, उनका माता जी का नाम, और relationship क्या है आपका, वो नोमिनी के साथ, वो आपको यहाँ पर देना है, brother, sister, जो भी है, वो आप से ले कीजगा, नोमिनी का date of birth, नोमिनी का कोई भी national ID card है, तो उसका number आप यहाँ पर दे सकते हो, उसके बाद में नोमिनी का address देना होगा, उसके बाद में आपको simply यह लिखना होगा, कि all necessary documents are in clause, herewith for your further handling, I would like to appreciate if you kindly update my nominee information as early as possible, उसके बाद में आपको नीचे देना ह होगा, ठीक है, तो दोस्तों यह letter आपको लिखना होगा, उस case पे कि जब आप change कर रहे हो existing nominee को, ठीक है, और यदि आप नया nominee दे रहे हो, आपका जो है bank account में कोई भी nominee नहीं है, तो वो case में आपको क्या करना होगा, simply आपको इतना change करना है, मैं आपको बता रहा हूँ, इसे मैं copy कर लेता हूँ, यहाँ पे, आपको इतना ही आपको यहाँ पे change करना है, ठीक है, यह जगे पे आपको यह भरना है, I opened the above account on 15th November 2018 and I did not assign nominee in my bank account, however, now I would like to add a nominee, the details of my nominee are under, तो same सिर्फ आपको इतना ही copy कर लेना है, ठीक है, यदि आपका bank में nominee add नहीं है, नहीं nominate कर रहे हो, तो सिर्फ आपको इतना ही copy कर लेना है, तो दोस्तो इसका जो है, यह format का change of nominee का format भी आपको मिल जाएगा, और adding of नया nominee का format भी आपको नीचे link आपको मिल जाएगा, यह दोनों format आपको मिल जाएगा, आप वो link पे click करके जाके copy कर सकती हो, आपको सुविदा रहेगा, ठीक ह तो दोस्तो इस प्रकार से जो है, आप अपना bank का nominee को change कर सकते या फिर नए nominee को aid कर सकते, तो दोस्तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद तर लाइक ज़रू किजगा, चैनल को सब्सक्राइब किजगा, मिलते अगले वीडियो में, अभी